सात्यों नमस्कार मैं हूँ एड़ोगड सौक्स चोधरी सात्यों आज अपन बात करेंगे टोप 10 कंट्रियां टोप 10 कंट्री कौन सी हैं जो पे हाई स्किल जोब में अच्छी सेलरी मिलती हैं ये वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के परपस से बनाया गया है को अधरवाइस सात्यों निगेटिव कमेंट ने करें यहां ऐसा है वहां वीजा कौन देता है यह वह वह बाते करने के लिए वीडियो नहीं बना रहा हूं सिर्फ आपके जनरल लोलेज के लिए कि कंट्रियों अगर आप सेर्च करोगे टोप 10 कंट्रियां जो तो आपको ये कंट्री निकल सी कंट्रियां जिसमें आपको आपको अच्छे हाई स्किल्ड के जो वाँपे मिल सकते हैं तो पता दूं इन कंट्रियों में पैसा बहुत कम लगता है अगर सечाई देखी जाए यूरोप कंट्री से भी कम लगता है गलब कंट्रियों से भी कम लगता है लेकिन भाई काम नहीं हो पाता और इनी के नाम से अजेंटों के बले-बले हो जाती है साथियों आगे हम बात करेंगे United Arab Emirates ये कंट्री का मैं समर्तन करता हूँ क्योंकि भाई ये गलब की कंट्री है दुबई जिसको बोल सकते हैं UA है ठीक है इसको पूरा नाम तो United Arab Emirates है लेकिन इसको UA में एक दुबई का नाम से हर आदमी इसको पहचान जाता है क्योंकि दुब साथियों दो नंबर ये होगी तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे Australia अगर आप Australia जाना चाते हैं तो बहुत हाइस के लिए जो बाराम से मिल जाते हैं लेकिन इसके लिए आपको capability होनी जुरूरी है आपकी योगेता होनी जुरूरी है शेलरी यहां पे लाखों में मिलती है दो opportunity बहुत अच्छी है इंडिया के बहुत ज्यादा लोग वहाँ पे job कर रहे हैं जो high school अच्छे job है जिनकी शेलरी लाखों में होती है आप सब लोगों को पता होगा आगे पांस नंबर पे बात करेंगे साथियों फ्रांस अगर आप फ्रांस भी एक अच्छी country है जोब के ल बात करेंगे चाइना अब चाइना का नाम आएगा तो लोग तो नेगेटिव भाई कमेंट नहीं कर रहे हैं क्योंकि टोप 10 कंट्रियों की मैं बात कर रहा हूं मैं करोनोवाइरस की बात नहीं कर रहा हूं चाइना एक अच्छी country है एकोनोमी अच्छी है यहाँ पे जोब क साल पहले भी वीडियो डाला था तो तिन लाग चार लाग रुपे मेना कहीं नहीं जाने वाला अंदाज अराम से बंदा यहां पे कमा लेता है जोब स्किल्ड के इसाब से ठीक है साथियों आगे हम बात करेंगे यूके अब यूके में सबसे वैसे तो कम जोब आते हैं ले है आगे हम बात करेंगे नौ नंबर पर मेक्शिको मेक्शिको के नाम से मेरे पास बहुत जादा कमेंट सी भी आते हैं इंडिया के कुछ लोग वहां पर जूब करते हैं अलांकि यहां पर लोग इतना नहीं हैं जितना होने चाहें में मेक्सिको में लेकिन एकोनोमी को लोग जानते हैं ना उसी के नाम से लोग जोब निकाल निकाल के लाते हैं चेह उनके पास हो या नहीं हो लेकिन लोग उस जोबों के नाम से पैसा लोगों को दे देते हैं तो मैंने शिरफ आपको यह जानकरी दी है कि जोब बात करेंगे हाई स्किल्ड की तो यह टोप 10 कं स्क्राइब करने के साथ बेल आइकन जुरूर दबा दें ताकि है रोज अच्छी ची जानकरी आपको मिलती रहें जाहिंद वंदे मात